Hello friends, welcome to GK study. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं hp joa it जो पोस्ट कोड नौ सौ उनतालीस का एग्जाम हुआ था उससे रिलेटेड Latest Update के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ने से पहले एचपी सेक्रेटरीट का अगर आप फॉर्म भर रहे हो तो उसके लिए पीडीएफ मास्टर कोर्स हमने लॉन्च किया है, जिसके लिए आप GK STUDY ऐप पर जाकर जो है वो कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। इंपॉर्टेंट पीडीएफ आपको मिलेगी, कूपन कोड यूज करना है क्लर्क 2022, जिससे आपको अच्छा खासा डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। तो लिमिट लिमिटेड पीरियड के लिए जो है वो ऑफर है, तो जल्दी से जाकर ज्वाइन कर सकते हो। उसके साथ साथ JOA IT के लिए आप अगर कंप्यूटर जीके का पीडीएफ मास्टर कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो उसके लिए कूपन कोड है JOA IT 2022। तो दोनों में से जो भी आप ज्वाइन करना चाहते हो कूपन कोड के अकॉर्डिंग अच्छा खासा डिस्काउंट जो है वो ले सकते हो। बाकी nine eight eight two zero six one zero two two, nine eight eight two zero six one zero two two पे अगर आप कोई भी जानकारी चाहते हैं कोर्स से रिलेटेड तो इस पर मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर। देखिए, बात करते हैं सबसे पहले जूनियर ऑफिस असिस्टेंट जेओए भर्ती गड़बड़ी। आपको पता ही है नौ सौ उनतालीस में चीटिंग के केसेस जो है वो मांगे जो है वो पकड़े गए थे। और फिर क्या है कि HPSSC ने इससे रिलेटेड Status Report जो है वो मांगी थी, क्योंकि Status Report जब आपकी आ जाएगी तो उसके बाद ही जो है वो कोई आपका रिजल्ट निकाला जाएगा। तो पहली Status Report जो है वो यहां पर दे दी गई है। तो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट जेओए भर्ती गड़बड़ी मामले में मंडी पुलिस ने प्रारंभिक Status Report जो है वो प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर को सौंप दी है। इस रिपोर्ट में पुलिस ने 10 और अभ्यर्थियों के नाम जो है वो आयोग को बताए हैं। यानी कि आपको पता ही होगा कि दो ऑलरेडी पहले से ही जो है वो इसमें नकल मारते हुए पकड़े गए थे। अब यहां पर 10 और कैंडिडेट जो हैं वो Status Report में 10 और कैंडिडेट का नाम जो है वो शामिल किया गया है, जिन पे यह बोला गया है कि इन्होंने भी जो है वो नकल मारी थी, तो इनका भी जो है वो उम्मीदवारी जो है वो रद्द कर दी गई है। ठीक है, अब टोटल कितने हो गए हैं? टोटल 12 कैंडिडेट हो गए हैं। 12 लोगों की यानी कि 12 कैंडिडेट्स की जो उम्मीदवारी है उसको रद्द कर दिया गया है। ठीक है, आगे कोई भी इसमें जो है वो आपका एक्शन जो है वो यहां पर नहीं बताया गया कि कौन सा एक्शन लिया गया है। फिलहाल के लिए HPSSC के द्वारा इनकी उम्मीदवारी रद्द की गई है। तो अभी जो है वो ये नौ सौ उनतालीस, पहले जो ये दो कैंडिडेट पे था, यानी कि ये बोला जा रहा था कि सिर्फ दो ही कैंडिडेट जो है वो इसमें शामिल है, अब इनका नंबर जो है वो बारह पहुंच गया है। और हो सकता है कि आगे और भी कैंडिडेट्स के पास जो है वो ये पेपर जो है वो सर्कुलेट हुआ हो धीरे धीरे। अभी तो फर्स्ट Status Report जो है वो भेजी गई है, धीरे धीरे जैसे जैसे पुलिस इसमें छानबीन करती रहेगी आगे आगे चलकर जो है वो पता लगता रहेगा। दस अभ्यर्थी कौन है, इनके नाम जो है वो यहां पर मेंशन नहीं किए गए हैं, बट अभी ये बताया गया है कि टेन कैंडिडेट्स और जो है वो इसमें इंक्लूड पाए गए हैं। आगे आयोग ने इससे पूर्व मंडी जिला के सुंदरनगर और ऊना जिला के परीक्षा केंद्रों में नकल करने वाले दो अभ्यर्थियों की उम्मीदवारी को जो है वो रद्द किया था। रिपोर्ट मिलने के बाद अब जेओए भर्ती मामले में आगामी क्या कार्रवाई करनी है इस पर आयोग ने मंथन शुरू कर दिया है। दरअसल पोस्ट कोड नौ सौ उनतालीस के तहत जेओए के तीन सौ पदों पर भर्ती प्रक्रिया जो है वो चल रही है। अब क्या इस पे जो है बहुत सारे कैंडिडेट आप में से ही जो है वो बोल रहे थे कि रद्द करनी चाहिए परीक्षा को, क्योंकि पेपर अभी तक नहीं पता है। जैसे पुलिस का सर्कुलेट हुआ है, हो सकता है कि इसका भी बहुत सारा सर्कुलेट हुआ है, क्योंकि पहले दो थे, अब जो है वो बारह हो चुके हैं। कुछ बोल रहे हैं कि नहीं करनी चाहिए क्योंकि हमने जो है वो हार्डवर्क किया है। तो अब इस पर जो है वो HPSSC को आगे क्या डिसीजन लेना है ये बहुत जल्दी आपको जो है वो पता लग जाएगा कि पेपर के ऊपर क्या डिसीजन लिया जाएगा। अभी तक जो है वो HPSSC की कोशिश ये थी कि Status Report जल्दी से जो है वो सौंप दी जाए तो हम जो है वो रिजल्ट को डिक्लेयर करें, बट अब जो है वो कैंडिडेट दो से बारह हो चुके हैं। हो सकता है कि अगली Status Report में जो है वो और कैंडिडेट के नाम भी जो है वो निकल कर आए। तो ये टोटली डिपेंड करता है कि भाई HPSSC के द्वारा क्या डिसीजन लिया जाएगा। बीते माह आयोग ने पुलिस अधीक्षक मंडी से इस भर्ती मामले में Status Report मांगी थी। चयन आयोग के जो सचिव हैं डॉक्टर जितेंद्र कंवर ने कहा था कि पुलिस की प्रारंभिक Status Report जो है वो मिली है और इस रिपोर्ट में जो है वो दस अभ्यर्थियों को नकल मारते हुए जो है वो पाया गया है कि इन्होंने भी जो है वो नकल का यूज किया था। इन सभी की उम्मीदवारी रद्द कर दी गई है। अब आगामी कार्रवाई पर आयोग की बैठक में जो है वो निर्णय लिया जाएगा। बहुत जल्दी जो है वो इसकी बैठक होगी और उसमें क्या डिसीजन लिया जाता है नौ सौ उनतालीस को लेकर, वो सारी चीजें जो हैं वो आपको पता लग जाएगी। तो ये कुछ छोटी सी अपडेट थी जो आपको पता होनी जरूरी है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching. बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।